हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करेंगे Dr harisingh gour university Sagar के एंट्रेंस के मॉडल पेपर की, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी एंट्रेंस होगा या नहीं यह क्लियर नहीं है, यह यूजीसी डिसाइड करेगा और Dr harisingh gour university. लेकिन हमें कुछ मॉडल पेपर तैयार किए हैं जो प्रीवियस ईयर के पेपर से हैं और कुछ हमने ऐड किए हैं, तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो शुरू करते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। तो यह Dr harisingh gour university के बीए के, LLB के, BA LLB के, बीएससी के और अन्य एंट्रेंसों में काफ़ी उपयोगी होंगे और आपका नॉलेज बढ़ेगा। और इस प्रकार की क्विज आप दीजिए। पर डे 10 क्वेश्चन आपके लिए मिलेंगे और एक दिन आपको 50 क्वेश्चन मिलेंगे। तो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो भारतीय संविधान की 8th schedule में कितनी भाषाएं हैं या कितनी लैंग्वेज हैं जिन्हें भारतीय संविधान में दर्जा प्राप्त है? तो 22 भाषाओं को है। इससे पहले क्वेश्चन आया था एंट्रेंस में कि भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं या शेड्यूल्स हैं या how many schedules are there in the constitution. तो संविधान में 12 अनुसूची हैं, लेकिन जब संविधान लागू हुआ था तो उस समय 8 अनुसूची थी और अभी 12 अनुसूची हैं। और संविधान की 8वीं अनुसूची में 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि राजबाड़ा महल कहाँ स्थित है? ऑप्शन में रहेगा इंदौर, भोपाल, जबलपुर या ग्वालियर। तो इंदौर इसका राइट आंसर है। राजबाड़ा महल है इंदौर में। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और राजबाड़ा महल कहाँ है? इंदौर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS word का फुल फॉर्म क्या है? और MS word काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आया हुआ है। MS word का फुल फॉर्म है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1893 में यूएसए में किस भारतीय ने धर्मों के विश्व सम्मेलन में भाग लिया और कहाँ पर लिया था? तो इस शिकागो में लिया था 1893 में और डॉक्टर स्वामी विवेकानंद ने। और एक और बात, डॉक्टर स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था या उनके बचपन का नाम क्या था, यह भी आ जाता है। तो उनके बचपन का नाम नरेंद्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आर्य समाज के संस्थापक थे डॉक्टर दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट है कि अशोक के पिता का क्या नाम था? अशोक के पिता का नाम बिंदुसार था और बिंदुसार के पिता का नाम चंद्रगुप्त मौर्य था और यह मौर्य वंश से रिलेटेड थे। कई बार आया कि अशोक किस वंश से संबंधित था, तो मौर्य वंश से रिलेटेड थे। सबसे पहले थे चंद्रगुप्त मौर्य, उनके पुत्र थे बिंदुसार, बिंदुसार के पुत्र थे अशोक। और चाणक्य भी इन्हीं से रिलेटेड थे। चाणक्य के एक और नाम विष्णुगुप्त हैं और कौटिल्य हैं। नेक्स्ट है कि बाबर ने चंदेरी के युद्ध में किसे हराया? तो काफ़ी बार आया है कि बाबर ने चंदेरी के युद्ध में किसे हराया, तो बाबर ने चंदेरी के युद्ध में मेदिनी राय को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खानवा का युद्ध किन किन के बीच लड़ा गया था? खानवा का युद्ध लड़ा गया था राणा सांगा और बाबर के बीच। और मुगल सल्तनत की स्थापना किसने की थी? तो वो भी बाबर ने की थी। और बाबर के पुत्र का क्या नाम था? तो हुमायूं था। हुमायूं के पुत्र का क्या नाम था? तो अकबर था। अकबर के पुत्र का क्या नाम था? तो जहांगीर था।
और जहांगीर के पुत्र का क्या नाम था? तो शाहजहाँ था। शाहजहाँ के पुत्र का क्या नाम था? तो औरंगजेब था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि CAG का फुल फॉर्म क्या है? CAG अभी नए बदले हैं, क्वेश्चन आ भी सकता है कि CAG अभी नए कौन है, तो वो करंट अफेयर्स की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो CAG का फुल फॉर्म है Comptroller and Auditor General of India. तो इससे पहले आपको कमेंट करना है कि अभी CAG कौन है। और एक और बात, 10th question है कि फंडामेंटल राइट्स किस पार्ट में हैं? भारत के संविधान में फंडामेंटल राइट्स हैं जो मौलिक मूल अधिकार हैं वो किस पार्ट में हैं और किस देश से लिए गए हैं? तो जो भारतीय संविधान के मूल अधिकार हैं वो पार्ट थर्ड में हैं और USA United State of America से लिए गए हैं। USA से काफ़ी क्वेश्चन आने की संभावना है क्योंकि 2020 में राष्ट्रपति चुनाव है अमेरिका का, वो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन काफ़ी आ सकते हैं। तो और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और यह वीडियो एंट्रेंस के लिए है Dr harisingh gour university के, और आप किसी भी स्ट्रीम में सिलेक्शन चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो helpful है। और हर दिन आप इन वीडियो को देखें क्योंकि हर दिन यह वीडियो आई जिससे आपका नॉलेज काफ़ी इम्प्रूव हो सके। और आप बेल आइकन दबा दीजिए जिससे आपके पास मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए, और लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉडल आंसर की और 50 मॉडल आंसर देखेंगे। इस वीडियो में हमने 10 मॉडल आंसर देखे। और अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की या कोई आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं Dr harisingh gour entrance की, तो मेरी प्लेलिस्ट पर जाइए, एक कॉन्स्टिट्यूशन की प्लेलिस्ट है, उसमें डिटेल में पढ़ाया है मैंने कि प्रस्तावना क्या है, संविधान के मूल अधिकार क्या हैं, मौलिक अधिकार क्या हैं। और वो वीडियो आप देखेंगे, वो मैंने बनाई है सिविल जज और UPSC level की, तो वो वीडियो देखेंगे आप तो इन एंट्रेंस के क्वेश्चन ईजिली आसानी से सॉल्व कर लेंगे और आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी काफ़ी उपयोगी होंगे। और अगर आप कुछ गाइडेंस चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा प्लीज़, आपके कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा। तो धन्यवाद।